So hello and welcome दोस्तों, Technical Salman चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो फाइनली दोस्तों आज के वीडियो में बात करने वाले हैं वीवो के T3 5G phone में smart sidebar background stream features के बारे में। फाइनली दोस्तों इसे कैसे आप लोग को अपने फोन के सेटिंग के अंदर से इनेबल करना है एंड कैसे यूज करना है, मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बताने वाला हूं। वीवो के T3 5G phone में यहां पर स्मार्ट साइड बार यहां पर आपको देखने को मिल जाती है। इसके अंदर आप लोग स्मॉल विंडो एंड क्रिएट कर सकते हो, अलग अलग तरीके का ऐप्स को क्रिएट करके यूज कर सकते हो। और इसके अंदर एक एक्स्ट्रा फीचर देखने को मिल जाता है बैकग्राउंड स्ट्रीम, जो कि बैकग्राउंड स्ट्रीम अगर आप लोग वीडियो यूट्यूब का वीडियो पहला प्ले करोगे यहाँ पर बैकग्राउंड के अंदर चलेगा, तो यहाँ पर म्यूजिक में आप लोग कन्वर्ट कर सकते हो। तो इसी के बारे में आप लोग को डिटेल के साथ बता रहा हूँ इस वीडियो में। तो फाइनली दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो चलते हैं वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक कर लेना एंड इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप लोग फॉलो कर लेना। तो चलते हैं स्क्रीन पर और आप लोग को चलकर बता देते हैं।
Welcome to my YouTube channel Technical Salman.
तो फाइनली दोस्तों साइड में स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों यहां पर अगर आप लोग वीवो का T3 5G phone use करो, यहां पर आप लोग स्मार्ट साइड बार इस तरीके का फीचर्स देखने को मिल जाएगी आपके फोन में, जो कि यहां पर शो करेगा इस तरीके का। इसके अंदर आप लोग को अलग अलग तरीके का यहां पर ऐप्स वगैरह क्रिएट कर सकते हो एंड किसी भी ऐप्स को ओपन कर रहे हो इस तरीके से ओपन करोगे एंड यहाँ पर आपका विंडोज क्रिएट कर देगा। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा इस तरीके से। किसी भी ऐप्स को आप लोग क्लिक करके ओपनिंग कर रहे हो तो यहाँ पर आपको एक विंडोज क्रिएट करते हुए देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप लोग इस तरीके से देख सकते हो। अब यहाँ पर आपको एक फाइल्स देखने को मिल जाता है, इसे आप लोग बैक कर देते हो तो यहाँ पर आपको एक फाइल्स देखने को मिल जाती है। इस तरीके का फीचर्स आप लोग यूज कर पाओगे वीवो के T3 5G phone में। एंड यहाँ पर आप लोग को मिल जाता है बैकग्राउंड स्ट्रीम एंड जैसे कि इसके अंदर कोई भी वीडियोस प्ले करना चाहोगे तो यहाँ पर आपको यूट्यूब का वीडियो है तो यहाँ पर आपको शो नहीं करेगा। एंड जैसे ही आपने वीडियो को प्ले करते हो तो यहाँ पर आपको कोई भी वीडियो प्ले करते समय आपको बैकग्राउंड स्ट्रीम शो करेगा। तो जैसे कि पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर इस वाले ऑप्शन को हटाना पड़ेगा, तो यहाँ पर इस तरीके से रिमूव करना पड़ता है। एंड पहले इस सभी को स्मॉल विंडो को जितने भी क्रिएट कर रखो इसके इसे हटा देना आपको। अब यहाँ पर आपने यूट्यूब को ओपन किया एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बैकग्राउंड स्ट्रीम शो नहीं कर रहा है, लेकिन मैं शो करा के आपको दिखाने वाला हूँ। इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा बैकग्राउंड stream.
Market ups and downs
अब YouTube का वीडियो यहाँ पर बैकग्राउंड के अंदर प्ले हो रहा है, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा इस तरीके से।
features and options today. Open free demat account.
अब यहाँ से बंद कर दोगे एंड इसी तरीके का फीचर्स होता है। एंड इसे कैसे आप लोग को अपने फोन के सेटिंग के अंदर से इनेबल करना है चलकर आपको बताता हूँ। सेटिंग के अंदर आपको आ जाना है एंड आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ सेटिंग मिल जाते हैं। नीचे आपको स्क्रॉल करके आ जाना है, नीचे आपके फोन में मिल जाता है shortcut accessibility and shortcut accessibility पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाता है split screen and small window, उसके नीचे मिल जाता है smart sidebar. And smart sidebar अगर आपके फोन में इस तरीके से ऑफ होगा तो फाइनली आपको स्मार्ट साइड बार शो नहीं करेगा एंड इस तरीके से ऑन होगा तो आपके फोन में स्मार्ट साइड बार इस तरीके से शो करेगा। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। इसके अंदर आप लोग अलग अलग तरीके का फीचर्स यूज कर पाओगे एंड जैसे कि यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर आपको सभी सेटिंग को इनेबल कर लेना है। यहाँ पर जो भी सेटिंग मिलते हैं सभी को इनेबल कर लेना है। अब इनेबल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर स्मार्ट साइड बार आपके फोन में शो कर देगा एंड इसके अंदर आप लोग स्मॉल विंडो एंड किसी भी वीडियो को, किसी भी फोटोज को एंड किसी भी ऐप्स को यूज कर पाओगे अलग अलग विंडोज में। तो यहाँ पर आप लोग को ये फीचर्स देखने को मिल जाएगी वीवो के T3 5G phone में। तो यहाँ पर आप लोग इस तरीके से कर सकते हो। अदरवाइज आप लोग यूट्यूब के अंदर आकर यहाँ पर यूट्यूब ऐप को ओपन कर कर यहाँ पर किसी भी फोटोज एंड किसी भी वीडियोस को प्ले कर रहा हो। तो जैसे कि दोस्तों फोटोज वगैरह तो होता नहीं है, लेकिन यहाँ पर अगर आप लोग किसी भी वीडियोस को प्ले करना चाहते हो, अब जैसे कि मैं यहाँ पर प्ले करके आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर मैंने प्ले कर रखा है, आप देख सकते हो यहाँ पर बैकग्राउंड के अंदर देख रहे हो, यहाँ पर दिख रहा होगा आप लोगों को। इस तरीके से आप लोग बैकग्राउंड के अंदर किसी भी वीडियोस को म्यूजिक में चला सकते हो यूट्यूब का। तो अगर आप लोग के पास T3 5G phone है तो आप भी ट्राई कर सकते हो and smart sidebar and background stream features को यूज कर पाओगे। यहां पर आप लोग को इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सेटिंग बताता हूं जो कि आप लोग ट्राई कर सकते हो अपने फोन के सेटिंग के अंदर से, जो कि 101% वर्किंग ट्रिक्स है। एंड ये चीज आपके फोन में देखने को मिल जाती है, आप लोग यहां पर ट्राई कर सकते हो एंड्रॉइड 14 में एंड किसी भी विंडोज को क्रिएट करते हो एंड यहाँ पर ऐप्स को ओपन करते हुए चले जाओगे। यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, जैसे कि ऐप्स को ओपन करते हुए चले जाते हो आप, यहाँ पर ऐप्स ओपन करते हुए जाते चले जाओ, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो किसी भी ऐप्स को ओपन करते हुए जाते हो, यहाँ पर एक विंडोज क्रिएट कर देगा। यहाँ पर आपको एक यहाँ पर मिल जाता है अलग अलग तरीके का, आप लोग यूज कर पाओगे। यहाँ पर पेंसिल के हिसाब से आप लोग ऐड कर पाओगे, यहाँ से आप लोग हटा भी सकते हो, यहाँ पर एक साथ में आप लोग हटा भी सकते हो। तो ये चीज आप लोग को बेटर देखने को मिल जाते हैं। तो ये चीज आप लोग ट्राई कर सकते हो अपने वीवो के T3 5G phone में। तो फाइनली मैंने आप लोग को बता दिया इस वीडियो में, आप लोग जाकर अपने फोन में ट्राई कर सकते हो, स्मार्ट साइड बार को इनेबल कर सकते हो। तो फाइनली अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के इन प्रेस कर लेना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, बाय दोस्तों।